ओम शांति। आपका प्रश्न है, दादी के तन में ब्रह्मा बाबा के साथ शिव बाबा आते हैं, अकेले क्यों नहीं आते? दादी के तन में ब्रह्मा बाबा के साथ शिव बाबा आते हैं, अकेले नहीं आते। शिव बाबा कहते, बच्चे मैं ब्रह्मा के तन से ज्ञान सुनाता हूं, ब्रह्मा के द्वारा ज्ञान सुनाता हूं। दूसरी बात, और ब्रह्मा के द्वारा ही मैं स्थापना कराता हूं, इसलिए ब्रह्मा बाबा इस यज्ञ के प्रथम ब्राह्मण हैं। और उनके साथ ही मैं इस संसार का उसके शरीर के द्वारा किया तो उसके साथ ही मैं सारे कार्य करता हूं, क्योंकि वो आपकी बड़ी मां है। उसी के साथ ही मैं दादी के तन में आता हूं। बाकी मुझे कोई कार्य करना है तो मैं किसी का भी तन का आधार ले सकता हूं। वो थोड़ी देर के लिए किसी भी आत्मा को टच कराना है, तब जब बच्चा समझाने में असमर्थ है और मुझे अपना काम करना है, क्योंकि निमित्त ब्रह्मा बाबा है, प्रजापिता ब्रह्मा है, इसलिए उनके ही तन के द्वारा मैं आकर सारे संसार का कल्याण करता हूं और उन्हीं के सूक्ष्म शरीर के साथ मैं प्रवेश करता हूं। उसके सूक्ष्म शरीर के द्वारा सूक्ष्म वतन में भी सर्व जो सहयोगी आत्माएं हैं उनके साथ सारी प्लानिंग, सारा कार्य होता है। कि और अच्छी तरह से समझना हो तो प्रजापिता ब्रह्मा कुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालय के किसी भी सेवा केंद्र पर संपर्क करें और यदि कोई प्रश्न हो तो 9213106986 पर केवल टेलीग्राम करें, 9650692270 पर केवल व्हाट्सएप करें, फोन नहीं। ओम शांति।